नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Greatपाठशाला में। आज दोस्तों हमने जो वीडियो ली है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक से ली है। दोस्तों पूरे YouTube पे बहुत कम ऐसे लोग हैं जो इस टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं। बहुत सारी कमेंट्स आई थी जो हमने जब मेडिकल की वीडियो बनाई थी, फुल मेडिकल जो कि ssc gd का था, तो उसके बाद से बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट्स किया था कि सर प्राइवेट पार्ट्स की वीडियो बना दो, किस तरीके से प्राइवेट पार्ट चेक होता है। ठीक है, तो उस समय तो हमें समय नहीं मिल पाया था, लेकिन मैं आज आपको प्राइवेट पार्ट्स, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, ठीक है, दोनों के प्राइवेट पार्ट्स किस तरीके से चेक होते हैं, कौन चेक करता है और उन पार्ट्स में कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो ध्यान में रखनी चाहिए जिनकी वजह से हम फेल हो जाते हैं। दोस्तों आज के हर नौजवान का लगभग लगभग 80% नौजवान का सपना होता है कि या तो मैं आर्मी में जाऊं या फिर ssc gd। मैं मीडियम क्लास की बात कर रहा हूँ, बहुत बड़े जो रिच फैमिली के होते हैं वो नहीं जाते हैं इसमें। ठीक है, तो यदि आपने रिटन टेस्ट पास किया, फिजिकल पास किया, अब फिजिकल पास कर लिया, रिटन पास कर लिया, रिटन बहुत अच्छे नंबर है, आपकी मेरिट फाइनल तक बन जाएगी, और आप मेडिकल में गए, आपको जानकारी नहीं है कि प्राइवेट पार्ट्स किस तरीके से चेक होते हैं और कौन-कौन सी बातें ध्यान रखी जाती है, आपके जो कमियां हैं वो आपने पूरी नहीं की, आपने दूर नहीं की और आप मेडिकल देने चले गए, आप फेल हो गए। तो दोस्तों सच मानिए आपका सपना यहाँ पर पूरा नहीं होगा, आपका सपना टूट जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों मैं एक एक स्टेप के बारे में बात करूंगा प्राइवेट पार्ट्स के शुरू से लेकर, क्योंकि मैंने दो बार मेडिकल दिया है ssc gd का। हमारे चैनल के माध्यम जो टीचर्स हैं वो मैक्सिमम टीचर एक एक दो दो बार सिलेक्शन लेके छोड़ चुके हैं। ठीक है, तो मैं प्राइवेट पार्ट्स के बारे में बात करूंगा, पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा कि कौन-कौन से जो कमियां हैं उनको दूर कैसे किया जा सकता है, इस बारे में भी बताऊंगा। तो हमारे वीडियो पर बने रहें, स्किप मत करना दोस्तों। ठीक है, स्किप करोगे दिक्कत आएगी। ठीक है, बाद में आपको जानकारी अधूरी रह जाएगी, आप वहाँ पर मात खा सकते हैं। ठीक है, तो पूरी वीडियो देखना ना भूलें। चलिए हम बातें ना करते हुए सीधे वीडियो पर चलते हैं। सबसे पहले आपको डॉक्टर्स का नंबर होगा, जैसे एम ओ वन, एम ओ टू, इस तरीके से आपको आपका नंबर होगा। ठीक है, तो आप कौन से एम ओ में हैं या कौन से रूम नंबर में है, इस तरीके से आपको बांट दिया जाएगा ग्रुप वाइज। सबसे पहले जब आपका मेडिकल हो गया होगा, जब आप पहुंचेंगे प्राइवेट पार्ट्स वाले मेडिकल पे, ठीक है, तो आपको लाइन से तो बैठे ही होंगे, आप अंडरवियर के अलावा कुछ नहीं पहने होंगे, समझ में आया। उसमें आपको इस तरीके से एक बना हुआ होगा।
इस तरीके से, जिस पर चारों तरफ से हरा कपड़ा लगा होगा, ठीक है। डॉक्टर यहाँ खड़ा होगा, आपको यहाँ पर खड़ा करेगा, ठीक। सबसे पहले डॉक्टर बोलेगा कि आप अपनी जो अंडाशय है, मतलब अंडरवियर को निकलवा देगा, अंडाशय को हाथ में पकड़िए, ठीक है। हाथ में पकड़वाएगा, वो चेक क्या करेगा, ध्यान देना है, चेक क्या करेगा कि जो गोलियां हैं वो बराबर हैं, दोनों बराबर हैं, ठीक है, वो ध्यान देगा। छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए, गोलियां छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में उसके अलावा क्या कहते, एक ही नज़र में वो सब कुछ चेक कर लेगा, एक ही नज़र में सब कुछ चेक कर लेगा। यदि आपने किसी हाइड्रोसील का जो ऑपरेशन कराया है तो उसके टाँके लगे हैं तो उसका दाग नहीं होने चाहिए, उसके निशान नहीं होने चाहिए, ठीक। नंबर दो, नंबर दो जो नसें हैं इस तरीके की, इस तरीके की उभरी हुई, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब बराबर गोलियों का मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा बड़ी, दोनों बराबर गोलियां लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ी हैं, तो एक मानक है उसके हिसाब से होना चाहिए, उन्नीस बीस तो चल जाता है, ठीक। उसके अलावा, उसके अलावा जो मैंने बात कर ली कि जो गोलियां हैं उसमें जो अगर आपका ऑपरेशन हुआ है उसका निशान नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके का, और छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए, पानी भरा हुआ नहीं होना चाहिए, ठीक है, और नशे नहीं होना चाहिए। इतनी बात हो गई गोलियों से संबंधित, जो अंडा से संबंधित, ठीक। उसके बाद में आपसे बोलेगा कि जो पेनिस है उसको पकड़ो, उसका मुंह खोलो। तो ये वाली जो स्किन है, ये वाली, ये वाली स्किन है, इसको खुलवाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है यहाँ पर, इसमें पहली बार तो गंदगी नहीं होनी चाहिए, आपकी पूरी तरीके से स्किन खुलनी चाहिए, इस तरीके की नहीं होना चाहिए। इस तरीके से आप देख रहे हैं, इस तरीके से, इस तरीके से स्किन नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके की स्किन, अगर इस तरीके की स्किन है और किस, किसी की खुल नहीं पा रही है यहाँ तक, तो डॉक्टर फेल कर देगा सीधे सीधे। उसके बाद में बोलेगा मुंह खोल, जो पेनिस है पेनिस का मुंह खोल। तो ध्यान रखना है कि आपके दो छेद नहीं होने चाहिए, ठीक है, एक ही छेद होना चाहिए, ठीक, और वो छेद पूरी तरीके से खुलता हो, ठीक। और जो लिंग है मतलब पेनिस, उसमें क्या है, इस तरीके की जो नसें हैं यहाँ पे, यहाँ पे बहुत ज़्यादा उभरी हुई नहीं होने चाहिए, बहुत ज़्यादा उभरी हुई नहीं होनी चाहिए। अब सवाल आता है, कुछ बच्चों ने पूछा कि सर यदि पेनिस जो है वो टेढ़ा है तो क्या फेल करेगा? जी हाँ, अगर बहुत ज़्यादा टेढ़ा है पेनिस तो फेल होने के चांस ज़्यादा बन जाते हैं, ठीक है, सीधा फेल कर देगा डॉक्टर। अब नॉर्मल इस तरीके का चलेगा। यहाँ पर एक बात और ध्यान रखना है कि किसी का जैसे हाथ लगाते ही उसमें आ, कुछ जैसे कि बोलते हैं स्वप्न दोष जिसे बोलते हैं, वो निकलने लगता है, तो वैसा भी नहीं होना चाहिए। और एक बात और ध्यान रखना है यहाँ पर कि हाथ लगाने पर टाइट नहीं होना चाहिए बहुत जल्दी। तो डॉक्टर क्या करेगा, या तो हो सकता है अब वो अपने हाथ से भी चेक कर सकता है हाथ में लेके, तो उस समय अगर ये इस तरीके की दिक्कतें हैं तो अपने दोस्त की दिक्कतें हैं तो वहाँ पर फेल कर देगा, ठीक है।
तो इस तरीके की दिक्कतें हैं तो आप अपने डॉक्टर से मिल लीजिए और जो है उनको ठीक करा लीजिए। ठीक, ये तो हो गई मेल की बात, वही ख़ासतौर से पेनिस की बात। अब क्या बोलेगा कि डाउन हो जाए, यानी कि छोटा हो जा, पीछे मुड़ बोलेगा पीछे मुड़ जा और छोटा हो जा। उसके बाद में पीछे जो प्राइवेट पार्ट्स पीछे वाला है उसको चेक करेगा, उसमें क्या है, उसमें पाइल्स नहीं होना चाहिए, ठीक है, पाइल्स नहीं होना चाहिए। अगर आपको पाइल्स है, ठीक है, और आपको फिजिकल हो गया है तो आप करा लीजिए का ऑपरेशन, ठीक है, क्योंकि नब्बे दिन का टाइम देता है, नब्बे दिन का बेड रेस्ट देता है डॉक्टर। यदि आपको फिजिकल नहीं हुआ है तो अभी मत कराना, जब फिजिकल हो जाए उसके बाद में करा लेना, क्योंकि अभी तीन महीने लगभग मेडिकल के लिए है। और ध्यान रखना इन दोनों पार्ट्स में, दोनों पार्ट्स में किसी भी तरीके का सफ़ेद निशान नहीं होना चाहिए, ठीक है, चाहे तो वो जले का हो, चाहे किसी टाँके का हो, चाहे वह बाई बर्थ हो, किसी भी तरीके का सफ़ेद निशान नहीं होना चाहिए, ठीक। ये तो हो गई पुरुषों की बात। अब चलते हैं महिलाओं की बात। महिलाओं की बात में मतलब यहाँ का प्राइवेट पार्ट्स जो होता है उसमें क्या होना चाहिए कि वाइट वाटर नहीं होना चाहिए। वाइट वाटर जैसे किसी के आता है तो वो समस्या ठीक करा ले, ठीक है। और ध्यान रखना इस चीज़ का कि जो लेडीज़ का मेडिकल है लेडीज़ डॉक्टर ही करेगी, ठीक, इस बात से आप निश्चिंत रहें। उसके बाद में, उसके बाद में क्या होगा कि जो ब्रेस्ट है, लड़कियों के ब्रेस्ट, उसमें किसी तरीके की गांठ नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस पर बहुत कम यूट्यूबर हैं, बहुत कम शिक्षक हैं जो कि बात करते हैं, तो मैं यहाँ पर खुलकर बात कर रहा हूँ क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी का सवाल है, ठीक है। अगर मैं इस पर वीडियो नहीं बनाऊंगा और आप इसमें गलती कर बैठे तो आपका सपना टूट जाएगा, ठीक। तो इस तरीके से आपकी गांठ नहीं होना चाहिए और इसके अलावा भी किसी भी तरीके का इसमें ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। और ध्यान रखना, फिर बता रहा हूँ कि कहीं पर भी शरीर में, आपके इसी पार्ट्स में नहीं, कहीं पर भी शरीर में दाग नहीं होना चाहिए सफ़ेद, चाहे तो वो बाई बर्थ हो, चाहे वो जले का हो, चाहे वो टैटू का हो, किसी भी तरीके से, चाहे वो ऑपरेशन को हो, इस तरीके से दाग नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल Greatपाठशाला को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ में साझा कर दें। और इसी नाम से, Greatपाठशाला नाम से ही हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लें। हम हाल ही में जल्द ही यूपी पुलिस कांस्टेबल और ssc gd जो कि भर्ती आने वाली है उसका बैच लॉन्च करने वाले हैं, वो भी एकदम फ्री, ठीक है। हमारे अच्छे अच्छे टीचर हैं और आपको हर सब्जेक्ट का अलग टीचर प्रैक्टिस कराने वाले अलग और कॉन्सेप्ट कराने वाले अलग टीचर्स हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें। और यदि आपको कोई भी क्वारी हो मेडिकल से रिलेटेड, अभी ssc gd का फिजिकल चल रहा है और फिजिकल जो भी पास कर लेगा वो मेडिकल के लिए क्वालिफाई होगा, यानी कि मेडिकल की मेरिट लगेगी, ठीक है। और यदि आपने हमारी जो फुल मेडिकल है उसकी वीडियो नहीं देखी है तो कृपया करके देख लीजिए, उसमें बहुत डिटेल से बताया। फिर भी आपकी अगर कोई भी क्वारी रह जाती है, जैसे कि आपकी सिन में सिन पेन है या फिर आपकी नौकनी है या फिर आँख का टेस्ट की भी तो मैंने बनाई दी है, ठीक है, कि आँख का टेस्ट किस तरीके से होता है, कान से कोई रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए, ठीक है, मैं उसका जवाब दूंगा। अगर ज़्यादा क्वेश्चन एक ही तरीके के हुए तो उस पर वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।